हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे channel tricky chemistry basics by SUMAN NEGI में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं विद्युत रसायन भाग चौदह, जिसमें हम पढ़ेंगे सेल, उत्क्रमणीय सेल, अनुत्क्रमणीय सेल और उत्क्रमणीय सेल की तीन शर्तें। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आज के टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले इससे प्रीवियस वाली जो थर्टीन वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आई बटन पे मैंने प्लेलिस्ट डाली हुई है और साथ ही साथ इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स भी आई बटन में उनके लिए भी मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की वीडियोस अपलोड की हैं, तो आप उन्हें देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सेल जो है उसको अगर हम एक तरीका कहें, कोई एक, एक टाइप का क्लासिफिकेशन कहें, वर्गीकरण, तो हम दो तरीके से करते हैं कि अभिक्रिया किस दिशा में हो सकती है। तो इसके अनुसार दो प्रकार की होती हैं। एक अभिक्रिया वो जो केवल एक ही दिशा में हो सकती है और एक सेल वो जिसमें अभिक्रिया दोनों दिशाओं में हो सकती है। ठीक है, आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा था उत्क्रमणीय अभिक्रिया, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, तो सेम वही है। उत्क्रमणीय सेल ऐसा सेल जिसमें अग्र अभिक्रिया और पश्च अभिक्रिया, मतलब दोनों दिशाओं में अभिक्रिया हो सकती है, वो उत्क्रमणीय सेल कहलाता है। इसका एक एग्जाम्पल है डेनियल सेल। जिंक को जिंक सल्फेट के विलयन में डुबो देंगे, सॉल्ट ब्रिज, और कॉपर, जो कॉपर रॉड है उसको डुबोया है कॉपर सल्फेट के विलयन में। ये बताया था ना मैंने निरूपण करना। तो ये जो डेनियल सेल है, ठीक है, डेनियल सेल, तो ये एग्जाम्पल है उत्क्रमणीय सेल का। ठीक है, तो इसको हम इलेबोरेट करेंगे, इससे पहले एक शॉर्ट में अनुत्क्रमणीय सेल भी देख लीजिए। देखिए नाम से ही लग रहा अनुत्क्रमणीय, जो दोनों दिशाओं में नहीं जाएगा, तो वह सेल उसमें कोई सेल होगा जिसमें क्या होगा, कुछ रासायनिक अभिक्रिया होगी, लेकिन रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया केवल एक दिशा में संभव होगी। अगर आप चाहते हैं कि अभिक्रिया का दिशा बदल दें तो पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है, वह सेल जिसमें केवल एक ही दिशा में अभिक्रिया संभव होती है अनुत्क्रमणीय सेल कहलाता है। ठीक है, तो जैसे कि एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, जैसे कि जिंक है, उसको हमने एच टू एस ओ फोर के विलयन में डुबोया हुआ है। ठीक है, एच टू एस ओ फोर के विलयन में डुबोया हुआ है। तो आपको पता है, ये जब मैं विद्युत रासायनिक श्रेणी पढ़ाऊंगी वहां पर मैं बताऊंगी, जिंक और हाइड्रोजन होता है एच पॉजिटिव, जिंक ज्यादा पावरफुल होता है तो हाइड्रोजन को रिमूव कर देता है, तो ये बन जाता है जेड एन एस ओ फोर। ठीक है, और ठीक है, ये जिंक क्या होगा, जो एनोड होगा ये पिघलेगा, बदल जाएगा जेड एन टू पॉजिटिव में। Z N two positive solution में जो एच पॉजिटिव है उनको हटा देगा और बनाएगा जेड एन एस ओ फोर, और ये जो हाइड्रोजन है वो निकल जाएंगे यहाँ से एच टू। तो ये एच टू किस रूप में जाएगा, एच टू गैस के रूप में। तो जो भी कंटेनर, जो भी पात्र आपने लिया होगा उस पात्र में से हाइड्रोजन गैस निकल गई। अब हाइड्रोजन गैस निकल गई तो क्या ये जेड एन एस ओ फोर, अब केवल जेड एन एस ओ फोर बचा है बीकर में, क्या ये फिर से इस डायरेक्शन में आ सकता है? नहीं। तो ऐसी अभिक्रियाओं क्यों नहीं आ सकते? क्योंकि हाइड्रोजन जिसके साथ रिएक्ट करके इसने वापस ये बनाना है वो तो कंटेनर से, उस पात्र से गायब हो गई, उड़ गया ना, हाइड्रोजन गैस तो रिमूव हो गई, गैस है उड़ जाएगी। तो ऐसी अभिक्रियाएँ जिनमें क्या होगा, कोई जो पदार्थ बन रहा होगा, अगर वो कंटेनर से उस पात्र से उड़ जाए, गायब हो जाए, गायब मतलब गैस के रूप में उड़ेगा तो रिएक्शन विपरीत दिशा में लाना असंभव है, क्योंकि ZnSO4 को ये बनाने के लिए फिर से हाइड्रोजन गैस चाहिए, ठीक है? वैसे ऐसा पॉसिबल नहीं होता, लेकिन ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है? तो ये हो गया है, ठीक है। उत्क्रमणीय सेल, वह सेल जिसमें विद्युत धारा, जैसे अब मैंने बोला था रासायनिक अभिक्रिया दोनों दिशाओं में हो सकती है, तो रासायनिक अभिक्रिया दोनों दिशाओं में हो सकती है तो हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन भी दोनों दिशाओं में जा सकते हैं, या फिर कह सकते हैं विद्युत धारा भी दोनों दिशाओं में बह सकती है ना। तो वह सेल जिसमें विद्युत धारा दोनों दिशाओं में प्रवाहित हो सकती है उत्क्रमणीय सेल कहलाते हैं। जनरली हमने सुना है कि इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर को जाते हैं, सुना है ना, मतलब लेफ्ट, सॉरी लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं। हमने यही तो पढ़ा, एनोड हम लेफ्ट में लगाएँगे तो लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं इलेक्ट्रॉन, तो विद्युत धारा कहाँ से बहेगी, कैथोड से, मतलब राइट से लेफ्ट की ओर। तो हमने हमेशा पढ़ा है विद्युत धारा राइट से लेफ्ट की ओर बहती है, लेकिन उत्क्रमणीय सेल में विद्युत धारा राइट से लेफ्ट भी बहेगी और लेफ्ट से राइट भी। तो समझ में आ गया होगा, ऐसे हम कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन लेफ्ट से राइट भी जा सकते हैं और राइट से लेफ्ट भी, मतलब दोनों दिशाओं में हो सकता है, ठीक है। तो और अभिक्रिया भी लेफ्ट वाली अभिक्रिया से स्टार्ट होके राइट तक पहुंचेगा या फिर राइट से स्टार्ट होके लेफ्ट तक पहुंचेगा, दोनों दिशाओं में हो सकती है। तो वह सेल जिसमें ईएमएफ में अति सूक्ष्म, इसको बोलते हैं इनफाइनाइट सिमल, इंग्लिश में बोले तो इनफाइनाइट सिमल बोलते हैं और हिंदी में कहें तो अति सूक्ष्म, समझ लीजिए zero point zero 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 one, कितना कम होगा, बहुत कम, माइन्यूट। तो अति सूक्ष्म परिवर्तन किसी सेल के आप ईएमएफ जो होता है विद्युत वाहक बल, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है कि इलेक्ट्रॉनों को एनोड से कैथोड की ओर भेजने के लिए, धक्का देने के लिए जिस बल की और जिस पावर की, जिस ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसको कहते हैं ईएमएफ, ठीक है। तो सेल जिसमें ईएमएफ में अगर आप थोड़ी बहुत चेंज कर रहे हैं तो उसमें थोड़ी बहुत चेंज करने से विद्युत धारा की दिशा अगर बदल जा रही है, लेफ्ट से राइट चल रहा था लेकिन आपने थोड़ा सा ईएमएफ में थोड़ा सा चेंज किया तो वो अब राइट से लेफ्ट की ओर बह रही, मतलब उसकी दिशा में बदलाव आ गया, तो ऐसा सेल क्या करेगा, उत्क्रमणीय सेल कहलाएगा। तो क्या होगा, विद्युत धारा की दिशा बदलेगी तो सेल अभिक्रिया भी उसकी भी दिशा बदल जाएगी, ठीक है। तो उत्क्रमणीयता के लिए तीन शर्तें हैं, तीन केस हम पढ़ेंगे, थ्री केस ऑफ रिवर्सिबिलिटी। तो पहला केस है यदि बाह्य ईएमएफ का मान सेल के ईएमएफ से कम हो, ठीक है, बाहर से आप एक फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, एक एनर्जी दे रहे हैं। एक तो आपको पता है कि जब आप हाफ सेल को जोड़ते हैं, दो अर्ध सेल को जोड़ते हैं, ठीक है, तो उस सेल का जो ईएमएफ होता है, ठीक है, वो अलग चीज है, और एक बाहर से अलग से आप ईएमएफ प्रोवाइड कर रहे हैं, दे रहे हैं, तो वो बाह्य ईएमएफ कहलाएगा, ठीक है। और जो सेल का खुद से जनरेट होता है वो होगा सेल ईएमएफ, जिसे हम ई सेल भी कहते हैं। तो अगर ई सेल का मान, ठीक है, सेल का ईएमएफ ज्यादा हो जो बाहर से विपरीत दिशा में आप ईएमएफ लगा रहे हैं, ठीक है, एनर्जी लगा रहे हैं विपरीत दिशा में, उसकी तुलना में सेल का ईएमएफ ज़्यादा हो तो। तो देखिएगा, मैं आपको कुछ सिंबलाइजेशन बता दे रही हूँ। ई एक्सटर्नल, ठीक है, capital E E X T का मतलब है कि एक्सटर्नल ईएमएफ, बाह्य ऊर्जा कौन सी दे रहे हैं, बाह्य ईएमएफ कौन सा होगा, जो बैटरी द्वारा दिया जाएगा। बैटरी हमने कब यूज की थी? बैटरी हमने तब पढ़ा था जब हम विद्युत अपघटनी सेल के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें एनोड धन होता था और कैथोड क्या होता था, ऋण, उसमें याद रखिएगा। तो ई एक्सटर्नल मतलब बाह्य, बाह्य ईएमएफ का मतलब है बैटरी द्वारा जो दी गई ऊर्जा होगी या बैटरी का जो विभव होगा उसको कहेंगे ई एक्सटर्नल, बैटरी का ईएमएफ। इस बैटरी में जो ये छोटी लाइन होगी ये शो करेगी बैटरी का ऋण सिरा, और जो बड़ी लाइन होगी ये बैटरी के धन सिरे को रिप्रेजेंट करेगी, बट इसका कोई ज्यादा इतना यूज नहीं है। हम्म, यदि सेल विभव, यदि सेल का विभव बैटरी के विभव से अधिक हो, कंडीशन यही है ना, बैटरी से ज्यादा, ये बैटरी है समझ लीजिए, बैटरी के विभव से ज्यादा, बैटरी की ऊर्जा से ज्यादा अगर सेल की ऊर्जा हो तो क्या होगा। ठीक, तो एक पहले मैं डायग्राम से इसे शो कर रही हूं, देखिएगा। तो यहाँ पर हमने एनोड बनाया है। एनोड आपको पता है कि जनरली जो गैल्वेनिक सेल होते हैं उनमें हम क्या कर रहे हैं, अभी ये डेनियल सेल की बात करें, मैंने बोला था ना उत्क्रमणीय सेल का उदाहरण है Daniell cell. Daniell cell galvanic, galvanic cell का ही उदाहरण है। जिंक कॉपर वाले को हम डेनियल सेल से रिप्रेजेंट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। तो ये जिंक रॉड को जिंक सल्फेट में डुबाया है, इसे एनोड बनाया है ऋण, और कॉपर को हमने कॉपर सल्फेट में डुबाया है, इसे बनाया हमने कैथोड धन। इन दोनों को हमने बाह्य परिपथ एमीटर से जोड़ दिया और आंतरिक परिपथ लवण सेतु से जोड़ दिया। ठीक, अब जनरली आपको पता है वास्तव में अभी इसको भूल जाइए ऊपर मैंने क्या लगाया, होता क्या है, एनोड क्या करते हैं, जिंक रॉड पिघलेगी, जिंक रॉड पिघलेगी तो नीचे विलयन में Z N two positive ion आएँगे और जो दो इलेक्ट्रॉन है वो सारे यहाँ इकट्ठे हो जाएँगे। तब क्या होगा, ये सेल का जो ईएमएफ होता, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या विद्युत वाहक बल, वो उसको क्या करेगा, एक एनर्जी देगा या एक बल लगाएगा, फोर्स लगाएगा जो इलेक्ट्रॉनों को एनोड से कैथोड की ओर भेजेगा। दिख रहा है इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन। और आपको पता है एमीटर में ये जो एरो है ये बताता है इलेक्ट्रॉनों की डायरेक्शन को, ठीक है। इलेक्ट्रॉन जहाँ चल रहे हैं उसी ओर को आप क्या करेंगे, एरो बनाएँगे, या फिर कह सकते हैं विद्युत धारा की विपरीत दिशा में। जब मैंने बोला था इलेक्ट्रॉन जहाँ चल रहे हैं उसके जस्ट अपोजिट में चलती है विद्युत धारा, तो अगर इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड जा रहे हैं तो विद्युत धारा कैथोड से एनोड की ओर बहेगी, ठीक है। तो हम ये एमीटर जो बनाने हैं वो इलेक्ट्रॉनों की दिशा में आपने बनाने हैं, ठीक। अब इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ गए और कैथोड से एनोड की ओर विद्युत धारा प्रवाही, ये तो जनरल सी बात है। अब आप क्या करें, इस समय ये कंडीशन आपने चेक कर ली, इस समय अमीटर, ये जो एमीटर है ये चेक करेगा इस सेल का विभव कितना आ गया, पूरे सेल का, ये अर्ध सेल है, ये अर्ध सेल, दोनों का अंतर आप निकालेंगे। अंतर निकालने के बाद जो सेल विभव आएगा ये आया 1.1 वोल्ट, ठीक है, ये नोट कर लिया। अब उसी कंडीशन में क्या किया गया है, बाहर से एक बैटरी लगाई गई। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है बड़ी लाइन और छोटी लाइन, ये बैटरी है, बस आप इतना समझ लीजिए बैटरी लगाई है। और बैटरी के थ्रू यहाँ पर आपको जो दिख रहा है इस ऐसी लाइन है, ठीक है, करली लाइंस, ठीक है, जिगजैग टाइप की, ये प्रतिरोध के लिए रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पर आपने प्रतिरोध लगा दिया, ठीक है, और इसको जोड़ दिया बैटरी से, बैटरी को जोड़ दिया हमने कैथोड और यहाँ से प्रतिरोध के थ्रू एनोड से, मतलब ये बैटरी को जोड़ दिया कैथोड और एनोड से जोड़ दिया। अब एक चीज आपको ध्यान रखना है, ये जो बैटरी लगाई है या फिर एक्सटर्नल ईएमएफ, जो बाह्य ईएमएफ लगाया है, इसको आपने ध्यान रखना है, ये जो सेल का ईएमएफ है इसके जस्ट अपोजिट काम कर रहे हैं, ठीक है। ये सेल चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर प्रवाहित हो, मतलब लेफ्ट से राइट की ओर प्रवाहित हो, लेकिन ये जो बाह्य वाला है ये चाहता है कि इलेक्ट्रॉन इधर से इधर प्रवाहित हो, इधर से राइट वाले से लेफ्ट की ओर, बस इतना समझ लीजिए अभी, ठीक है। ये बैटरी, ठीक है, क्योंकि देखिए बैटरी का ऋण टर्मिनल जोड़ा है हमने कैथोड से और धन टर्मिनल जोड़ा है किससे, एनोड से, बस अभी इतना ही समझिए। अब होगा क्या, अब जब होगा बैटरी की ऊर्जा, बैटरी की ऊर्जा मान लीजिए वन थी, वन वोल्ट थी, बैटरी का जो ईएमएफ था एक्सटर्नल ईएमएफ वो है वन वोल्ट, लेकिन जो सेल का ईएमएफ आया है वो वन पॉइंट वन वोल्ट है। तो किसकी ऊर्जा ज्यादा है, किसकी पावर ज्यादा है? आपने कहा बैटरी का केवल वन है और जो सेल का ईएमएफ आ रहा है, पावर आ रही है वो आ रही है वन पॉइंट वन, तो किसकी पावर ज्यादा है? सेल की पावर ज्यादा है। तो सेल की अगर पावर ज्यादा है, ऊर्जा ज्यादा है, ईएमएफ ज्यादा है, तो ये अपना इफेक्ट दिखाएगा। सरल भाषा में कहूं तो इन दोनों में से किसका इफेक्ट ज्यादा आएगा, किसका कौन अपना प्रभाव दिखाएगा, तो उसके लिए आपने क्या करना है, ये देखना है किसका मान ज्यादा है। तो ध्यान रखना इस समय ई सेल का मान, मैंने कंडीशन कही थी, अगर ई सेल का मान बैटरी के ये एक्सटर्नल जो है बाह्य ईएमएफ से ज्यादा हो तो इसका मान ज्यादा है, तो ये जो कहेगा उसके अनुसार काम होगा। तो सेल कहता है कि इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर को बहेंगे, ठीक है, और विद्युत धारा कैथोड से एनोड की ओर को जाएगी, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो क्या होता है देखिए, अगर ये जो सेल, सेल का जो विभव है इसकी तुलना में जो बैटरी का विभव है ये थोड़ा सा कम होगा, ठीक है, बहुत कम, इसकी तुलना में थोड़ा सा कम होगा, ठीक है, सूक्ष्म मात्रा में। तो इससे क्या होगा, ज्यादा अंतर है नहीं, डिफरेंस इसका वन था, इसका वन पॉइंट वन, तो पॉइंट वन का डिफरेंस है, बहुत कम डिफरेंस है। तो इस समय क्या आएगा, विद्युत धारा बहुत तेजी से नहीं बहेगी, बहुत तेजी से इलेक्ट्रॉन नहीं बहेंगे। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तो जा रहे हैं, लेकिन ये जो बैटरी लगाई ये इन इलेक्ट्रॉनों को यहाँ से यहाँ जाने में रोकेगा, क्योंकि वो चाहता है कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाए। इसलिए क्या होगा, विद्युत धारा बहुत कम प्रवाहित होगी, ठीक है। वैसे ही सूक्ष्म मात्रा में रासायनिक अभिक्रिया भी होगी यहाँ से यहाँ, लेकिन बहुत सूक्ष्म मात्रा में होगी। तो इस अभिक्रिया को हम देख लेते हैं। यहाँ पर ऑक्सीकरण जनरली हो रही जो होता है, लेफ्ट में हमने एनोड लगाया है, बाएं में ऑक्सीकरण अभिक्रिया होगी।
जिंक इलेक्ट्रॉन रिलीज़ करेगा और जो राइट है कैथोड, उस पर अपचयन अभिक्रिया होगी और अपचयन अभिक्रिया में Cu2 positive दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके Cu में बदल जाएगा। अब हम देखते हैं पूरे सेल में क्या अभिक्रिया हुई, इन दोनों को जोड़ देंगे। दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो गए तो ये हो जाएगा zinc plus Cu two positive equal to Z N two positive plus copper, ठीक है? तो इस, ये तो जनरली सभी के लिए था कि इस कंडीशन में अगर सेल का ईएमएफ सेल की पावर बैटरी की पावर से ज़्यादा हो गई, बाह्य वाली से ज़्यादा हो गई तो विद्युत धारा प्रवाहित होगी, लेकिन सूक्ष्म मात्रा में, वैसे रासायनिक अभिक्रिया होगी सूक्ष्म मात्रा में, लेकिन इस अभिक्रिया जिसमें आपने जिंक और कॉपर लिया है, यहाँ पर क्या होगा? इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कहाँ से कहाँ हो रहा है? इसकी पावर ज़्यादा है तो इसके अनुसार होगा। तो ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर को प्रवाहित होंगे मतलब जिंक से कॉपर इलेक्ट्रोड की ओर, ठीक है। ऐसे विद्युत धारा की दिशा, विद्युत धारा की दिशा इलेक्ट्रॉनों की दिशा के विपरीत होती है तो हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन, सॉरी, विद्युत धारा कॉपर, यहाँ पर कॉपर लिया ना, कॉपर कैथोड से एनोड जिंक जिंक एनोड की ओर को जाएँगे, विद्युत धारा वहाँ को प्रवाहित होगी। फिर इसके बाद क्या होगा, जिंक में ऑक्सीकरण होगा तो जिंक घुलता जाता है, ठीक है, जबकि यहाँ पर कॉपर क्या होगा, Cu two positive ion यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके Cu में बदल जाते हैं, तो ये Cu two positive ion यहाँ से क्या होंगे, सारे के सारे इस रॉड में इकट्ठा हो जाएँगे, तो हम कह सकते हैं Cu cathode पर निक्षेपित होता है और जिंक एनोड से घुलता जाता है। अब अब जो सेकंड केस देखेंगे काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहला केस तो जनरली आप बहुत दिन से पढ़ते आए हैं, इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर जा रहे हैं, विद्युत धारा कैथोड से एनोड की प्रवाहित हो रही है, तो जनरल केस था। अब होगा असली जो उत्क्रमणीयता का तरीका दिखाएँगे वो इस केस में होगा। तो अगर जो मैंने बाहर से बैटरी लगाई है, बाह्य ईएमएफ, उसका मान अगर जो सेल का ईएमएफ है, सेल की पावर है, सेल का विभव है, उससे ज्यादा हो जाए, मतलब जो आप बैटरी लगा रहे हैं जो कि सेल का विरोध कर रही है, विपरीत दिशा में काम कर रही है, तो अगर सेल की पावर से ज्यादा बैटरी की पावर हो जाए तो क्या होगा? यदि बैटरी का विभव ई एक्सटर्नल, सेल विभव ई सेल से अधिक हो तो क्या होगा? जैसे सेल क्या कह रहा था, सेल कह रहा था, सेल कह रहा था कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाएँगे, लेफ्ट से राइट, ठीक है, तो विद्युत धारा यहाँ से यहाँ बहेगी, लेकिन सूक्ष्म मात्रा में चेंज था क्योंकि बाह्य ईएमएफ का मान था, बाह्य ईएमएफ उस समय मान कितना था, वन, वन था, और जो सेल का विभव था वो 1.1, तो सूक्ष्म मात्रा में था ना, अंतर थोड़ा सा था उनके विभव में, तो सूक्ष्म विद्युत धारा बह रही थी सीधी दिशा में जो सामान्य होती है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, उल्टा हो रहा है, बैटरी का विभव ज्यादा हो गया, तो इस समय बैटरी के अनुसार काम होगा, इसकी पावर ज्यादा है, बाह्य वाली की पावर ज्यादा है बजाय सेल की पावर के, तो सेल की पावर 1.1 है और जो बैटरी है, बैटरी की पावर 1.1 से थोड़ा सा ज्यादा है सूक्ष्म, तो अब बैटरी के अनुसार काम होगा, क्योंकि बैटरी का हमने ऋण सिरा यहाँ इससे जोड़ा है तो इधर आप हमेशा क्या बनाते थे? कैथोड। लेकिन इस समय बैटरी का ऋण सिरा इससे जोड़ा है तो बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ने के कारण ये सिरा भी ऋण बन जाएगा, क्योंकि इस समय बैटरी की पावर ज़्यादा है। आपको ये भी ध्यान रखना है, बैटरी की पावर ज़्यादा है, इसलिए इसका ऋण सिरा इस समय जिससे जुड़ा है वो बनेगा एनोड। तो ऋण वाला ऋण बन जाएगा, ऋण को कहते हैं एनोड। और बैटरी का धन सिरा जुड़ा है इससे, इधर वाले से तो इसको क्या बना देंगे हम कैथोड। तो इससे मैं बैटरी के अनुसार काम होगा। बैटरी कहेगी कि इसको मैं एनोड बना रहा हूँ क्योंकि मैं एनोड ऋण सिरे से जुड़ा हूँ और बैटरी का धन सिरा इससे जुड़ा है, इसलिए ये धन धन कैथोड बनेगा। तो अब बैटरी कहेगी मेरे अनुसार काम होगा, मतलब बैटरी कह रही है कि इलेक्ट्रॉन जो है वही है, नियम तो वही है, एनोड से कैथोड की ओर प्रवाहित होते हैं। तो ये एनोड क्या करेगा, कॉपर इलेक्ट्रॉन त्यागेगा और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से कैथोड की ओर जाएँगे। विद्युत धारा कैथोड से एनोड की ओर को प्रवाहित होगी। वो तो नियम वही है, इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर और विद्युत धारा कैथोड से एनोड की ओर, बस कंडीशन बदल गई। उस समय एनोड यहाँ लिखा था, कैथोड यहाँ लिखा था। और यहाँ पर चेंज ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सेल की विभव, जो बैटरी का विभव है, इस समय बैटरी की पावर ज़्यादा है, तो बैटरी के अनुसार काम हो रहा है। बैटरी का ऋण सिरे वाले को हमने ऋण मान लिया इलेक्ट्रोड, और बैटरी के धन सिरे से जो जुड़ा है उसको कहेंगे धन इलेक्ट्रोड। ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा, विद्युत धारा इसका है 1.1 और इसकी पावर है 1.1 से थोड़ा सा ज्यादा, तो विद्युत धारा प्रवाहित तो होगी, लेकिन उस समय कहाँ हो रही थी विद्युत धारा प्रवाहित? इधर से राइट से लेफ्ट की ओर। लेकिन इस समय विद्युत धारा कहाँ कहाँ से कहाँ प्रवाहित होगी? इलेक्ट्रॉन इधर को चल रहे हैं तो विद्युत धारा यहाँ को प्रवाहित होगी, तो हम कहेंगे विद्युत धारा राइट लेफ्ट से राइट की ओर प्रवाहित होगी। और पहले वाले केस में राइट से लेफ्ट, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, विपरीत दिशा में। तो सूक्ष्म मात्रा में विद्युत धारा प्रवाहित होगी लेकिन विपरीत दिशा में। इस समय विद्युत धारा कैथोड से एनोड की ओर प्रवाहित हो रही है। ऐसे रासायनिक अभिक्रिया भी उल्टी डायरेक्शन में। उस समय क्या था, जिंक पिघल रहा था, है ना, लेकिन यहाँ पर कॉपर पिघल रहा, उल्टा हो गया। जो यहाँ हो रहा था वो यहाँ होने लग गया। कॉपर पिघलेगा, C U two positive ion बनाएगा, और यहाँ से जो दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो दो इलेक्ट्रॉन कहाँ की ओर को जाएँगे, एमीटर को पार करते हुए कैथोड में। कैथोड क्या ऑन बना है, जिंक। जिंक क्या करेगा, यहाँ Z N two positive ion जो विलयन में होंगे, तो यहाँ से आने वाले दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके जिंक की छड़ में ये जेड एन सारा इकट्ठा होने लग जाएगा। तो हम क्या कह सकते हैं, ये तो जनरल था किसी भी उसके लिए। अब इस डायग्राम से हम देखते हैं, तो अभिक्रिया हम लिख देते हैं। अपचयन इसमें क्या हो रहा है, इस समय कैथोड बनाया तो अपचयन जेड एन टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके जिंक में कन्वर्ट हो रहा है, और यहाँ पर ऑक्सीकरण हो रहा है तो सी यू दो इलेक्ट्रॉन त्याग करके सी you to positive में बदल रहे हैं। ठीक है, तो रिएक्शन क्या हो रही है, रिएक्शन भी देख लीजिए। सेल अभिक्रिया कहते हैं इस पूरे की, वो है ऑक्स अपचयन अभिक्रिया हो रही है, Z N two positive plus two electron equals to Z N, और यहाँ हो रहा है ऑक्सीकरण अभिक्रिया C U equals to C U two positive plus two electron. वैसे बेटर है कि आप ऑक्सीकरण ऊपर लिखते अपचयन नीचे, लेकिन उससे कोई डिफरेंस नहीं आता।
अब दोनों को ऐड कर लीजिए, ये हो जाएगा जेड एन टू पॉजिटिव, ये हो जाएगा सी you to electron से टू इलेक्ट्रॉन कैंसिल और ये आ जाएगा जेड एन, यहाँ सी you to positive. अगर यहाँ जेड एन पहले लिखा है तो यहाँ भी सबसे पहले जेड एन ही लिखेंगे, तो ये सेल अभिक्रिया हो गई इसकी। और यही एग्जाम्पल था उत, उत्क्र्मणीय सेल का, जिसमें एक बार कंडीशन के अनुसार जब बैटरी की पावर कम थी तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ लेफ्ट से राइट की ओर बह रहे थे और जा रहे थे, और विद्युत धारा राइट से लेफ्ट की ओर प्रवाहित हो रही थी। लेकिन यहाँ पर बैटरी की पावर ज्यादा हो गई सेल की पावर की तुलना में, तो बैटरी ने अपना प्रभाव दिखाया। तो बैटरी ने क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन राइट से लेफ्ट की ओर जाएँगे तो विद्युत धारा लेफ्ट से राइट की ओर प्रवाहित होगी। हो गया ना जस्ट अपोजिट। तो विद्युत धारा भी विपरीत दिशा में बहेगी, रासायनिक अभिक्रिया भी विपरीत दिशा में हो रही है। जहाँ वहाँ पर क्या हो रहा था, सी you to positive यहाँ इकट्ठा हो रहे थे और ये पिघल रहा था, लेकिन यहाँ उल्टा हो रहा, सी you to positive पिघल रहा है और जेड एन टू पॉजिटिव जमा हो रहा है। तो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कहाँ हो रहा है इस समय? कॉपर ऑक्सीकरण अभिक्रिया प्रदर्शित कर रहा है तो कॉपर इलेक्ट्रॉन त्याग रहा है, तो कॉपर इलेक्ट्रोड से जिंक इलेक्ट्रोड की ओर। वहाँ क्या हो रहा था पहले वाले केस में, जब सेल की पावर ज्यादा थी उस समय जिंक से इलेक्ट्रॉन जा रहे थे कॉपर की ओर, उल्टा हो रहा है। देखिए विद्युत धारा की दिशा इलेक्ट्रॉनों की दिशा के विपरीत होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं कॉपर से जिंक, तो आपको होगा विद्युत धारा रहेगी जिंक इलेक्ट्रोड से कॉपर इलेक्ट्रोड की ओर। यहाँ पर क्या हो रहा है, कॉपर क्या हो रहा है, एनोड से धीरे धीरे घुल रहा है क्योंकि ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो रही है, कॉपर पिघलता जा रहा है। जबकि जिंक जो है, जिंक क्या हो रहा है, Z N two positive ion दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके कैथोड पर इकट्ठा हो रहे जा रहे हैं और जिंक कैथोड पर निक्षेपित होती जाएगी और जिंक रॉड मोटी हो जाएगी और कॉपर एनोड जो होगा धीरे धीरे पतली हो जाएगी। ठीक है, अब हम पढ़ रहे हैं लास्ट केस, तीसरा केस, इतना ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है, वो दो केस ज्यादा इंपोर्टेंट थे, आपकी ट्वेल्थ एनसीईआरटी में भी बना हुआ है। अब थर्ड केस देख लीजिए, यदि बाह्य ईएमएफ का मान सेल के ईएमएफ के बराबर हो तब क्या होगा। अब आपको एक चीज तो ध्यान में रखना है, जो बाह्य ईएमएफ आप लगा रहे हैं, जो बैटरी लगा रहे हैं, वो इसका विरोध कर रही है बस। ठीक है, तो अगर जो सेल का पावर है वो है 1.1 और जो बैटरी है उसकी भी पावर है 1.1, ठीक है, सेल चाह रहा है इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ बहे, मतलब लेफ्ट से राइट की ओर, और जो बैटरी चाह रही है कि इलेक्ट्रॉन राइट से लेफ्ट की ओर बहे, तो दोनों बराबर पावर से लगा रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाए और बैटरी चाह रही है कि इलेक्ट्रॉन राइट से लेफ्ट की ओर आए, दोनों बराबर पावर से कर रहे हैं तो किसी का भी प्रभाव नहीं आएगा। तो हम कहेंगे यदि बैटरी का भी विभव 1.1 और सेल का विभव 1.1 बराबर हो तो विद्युत धारा किसी दिशा में नहीं बहेगी, मतलब आई का मान जीरो, आई विद्युत धारा को प्रदर्शित करेगा, तो विद्युत धारा भी प्रवाहित नहीं होगी, आई का मान शून्य, तो रासायनिक अभिक्रिया भी संभव नहीं है। रासायनिक अभिक्रिया कब होती है? जब दोनों में से एक की पावर ज्यादा या कम हो तभी तो होता है ना।
लेकिन ये जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहे हैं तो ये इलेक्ट्रॉन ना तो यहाँ जा पाएँगे, ना ही इलेक्ट्रॉन यहाँ जा पाएँगे। मतलब ना कोई इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन त्यागेगी, ना ही कोई इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगी। और ये हमारा तीसरा केस है जिसमें ईएमएफ का मान, सेल ईएमएफ और जो बैटरी का ईएमएफ है, बाह्य ईएमएफ, उन दोनों के मान बराबर हो जाते हैं, तो कोई अभिक्रिया नहीं होती। तो आज हमने ये टॉपिक काफ़ी डिटेल में पढ़ लिया है, बहुत ही टिपिकल ही टॉपिक मैं इसे कह सकती हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Keep watching and bye bye.